Hello friends, welcome to science magnet. दोस्तों कैसे हैं आप लोग सभी? I hope सभी बहुत अच्छे हैं, शानदार हैं, जानदार हैं। दोस्तों जो भी स्टूडेंट्स railway एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनका जो सपना है, चाहे वो एएलपी हो, टेक्नीशियन हो या जूनियर इंजीनियर बनना, तो आप लोगों को पता है railway में हर पोस्ट के लिए कुछ मेडिकल स्टैंडर्ड्स होते हैं। और स्पेशली अगर हम लोग बात करें एएलपी टेक्नीशियन के लिए तो वहां तो कुछ स्टैंडर्ड्स अच्छे होते हैं ना, स्पेशली आई। क्यों? क्योंकि यार आप लोग एक ट्रेन चलाने जा रहे हो तो यार आप लोगों की जो आई है, आपकी जो दृष्टि है वो बेटर होनी चाहिए, वरना क्या पता आपके साथ में कितने जनों का आप लोग नुकसान कर बैठे। ठीक है, तो मैं आप लोगों को बताता हूं कि जो बोलते हैं ना यार सिक्स बाय सिक्स आई होनी चाहिए स्पेशली एएलपी के लिए, तो सिक्स बाय सिक्स क्या है, इवन आप लोग अपने घर पे बैठ के ही चेक कर सकते हो कि जो आपकी आई का vision है वो सिक्स बाय सिक्स है या सिक्स बाय नाइन है या सिक्स बाय ट्वेल्व, सब कुछ हम लोग समझेंगे इस वीडियो में। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप लोग किसी भी railway एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उससे पहले ये वीडियो आप लोग जरूर देखें। चलिए देखिए, आप लोगों ने देखा होगा 2018 की अगर हम लोग बात करें एएलपी टेक्नीशियन की जो भर्ती आई थी उसका जब आप लोग डिटेल में नोटिफिकेशन देखोगे तो वहां पर सब कुछ लिखा हुआ है कि भैया एएलपी इस डिपार्टमेंट के लिए जो मेडिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए वो ए वन होना चाहिए। ठीक है, टेक्नीशियन का सी वन होना चाहिए, मतलब है ना टेक्नीशियन भी आप लोगों की अलग-अलग जोन के हैं, अलग-अलग डिपार्टमेंट के हैं, किसी का बी वन होना चाहिए, किसी का बी टू, किसी का सी वन, तो सब कुछ हम लोग समझेंगे ये क्या है, है ना। तो ए वन में बोला गया यार, यार ये होना चाहिए, बी वन में ये होना चाहिए, बी टू में ये होना चाहिए, सी वन में ये होना चाहिए। अभी समझेंगे एक एक चीज, है ना। सिमिलरली आप लोगों ने जब RRb je का नोटिफिकेशन देखा होगा तो वहां पर भी देखो जूनियर इंजीनियर मतलब इस वाले डिपार्टमेंट के लिए मेडिकल स्टैंडर्ड ए थ्री होना चाहिए, किसी के लिए सी वन, किसी के लिए बी वन। तो यहां पर आप लोग देखोगे तो उन्होंने बोला गया, उन्होंने अलग से लिख दिया था कि भैया ए थ्री का मतलब ये है, बी वन का मतलब ये है, बी टू का मतलब ये है, सी वन का मतलब ये है। तो आइए समझते हैं यहां पर क्या लिखा हुआ है, सिक्स बाय नाइन पॉइंट सिक्स है ना, ये आपका टू डी क्या है, सबको समझते हैं। देखो आते हैं हम लोग एएलपी टेक्नीशियन वाले मेडिकल स्टैंडर्ड में। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, जो भी स्टूडेंट्स एएलपी बनना चाहते हैं, असिस्टेंट लोको पायलट बनना चाहते हैं, उनके लिए जो मेडिकल स्टैंडर्ड है वो ए वन है। अब इस ए वन का मतलब क्या है, physically fit in all respect. Physically तो आप लोग फिट होने ही चाहिए हो, ऐसा नहीं है कि भैया किसी का कुछ लीवर ट्रांसप्लांट हुआ है, किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है, है ना, तो फिजिकली तो आप लोग फिट होने ही चाहिए हो। साथ में अब हम लोग बात करते हैं विजुअल, आपकी आई की कंडीशन क्या होनी चाहिए। देखो डिस्टेंट vision होना चाहिए सिक्स बाय सिक्स, और जो सिक्स बाय सिक्स होना चाहिए वो विदाउट ग्लास होना चाहिए। दोस्तों कोई कोई मेडिकल स्टैंडर्ड ऐसा है जिसमें सिक्स बाय नाइन भी चल जाता है, सिक्स बाय ट्वेल्व भी चल जाता है। और कायदे की बात बताऊं कैसे, विद और विदाउट ग्लास, यानी आप चश्मे की मदद से भी अगर आपका 6/9 आ रहा है, 6/12 आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो आइए हम लोग समझते हैं ये 6/6, 6/9, 6/12 क्या है। देखो दोस्तों, 6/6 eye test जब आप लोग करवाने जाते हो तो होता क्या है, जब भी आप लोग टेस्ट करवाने जाएंगे वहां पर आप लोगों को कुछ इस प्रकार का चार्ट नजर आएगा। दोस्तों इस चार्ट को हम लोग बोलते हैं स्नेलन चार्ट। अब सर इसमें होता क्या है, देखो एक्चुअली आपको उस चार्ट से कितनी दूरी पर बिठाया जाता है, ध्यान रखेंगे 6 मीटर की दूरी पर बिठाया जाता है ना। ये जो आप लोग eye test करवाने जाएंगे तब आप लोगों को 6 मीटर की दूरी पर बिठाया जाता है। अब आप लोगों को बोला जाता है कि सबसे पहले आप लोग पढ़े पहली लाइन, फिर दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी, फिर पांचवी। अब आप लोग देखेंगे कि सर मेरा जब eye test हुआ था तब यहां पर ये अल्फाबेट नहीं थे। तो दोस्तों जरूरी नहीं है अल्फाबेट ही हो, आप लोगों की न्यूमेरिकल वैल्यू भी हो सकती है ना। जैसे आप लोग यहां पर देख रहे हो कुछ अंक लिखे हुए हैं, समझ में आ गई बात को। या आप लोग देखेंगे कई बार ऐसे भी लिखा हुआ होता है कुछ सिंबल, आप लोगों से पूछा जाता है बताओ पहली लाइन में क्या दिख रहा है, ये जो मुंह किस साइड खुला हुआ है, राइट साइड खुला हुआ है, या फिर आप लोग बोलेंगे कि दूसरी लाइन में देखो बताओ मुंह कहां पर खुला हुआ है, तो आप लोग बोलेंगे सर पहले लेफ्ट में खुला हुआ है, फिर नीचे खुला हुआ है, फिर राइट में है, फिर नीचे है, फिर लेफ्ट में। मतलब आप लोगों को चेक करना पड़ता है कि यार आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है या नहीं दिखाई दे रहा। अब दोस्तों क्वेश्चन ये आता है, कई बार गड़बड़ बताऊं क्या होती है, जब आप लोग टेस्ट करवाने जाते हो तो चार्ट और आपके बीच में 6 मीटर की दूरी नहीं होती है। मान लो उनका कमरा बहुत छोटा होता है, तो उस वाले केस में क्या करते हैं, वो आपके पीछे लगा देते हैं चार्ट और सामने रखते हैं मिरर, तो आप लोगों को मिरर में देखना होता है। तो दोस्तों मान लेते हैं अगर कमरा छोटा है तो आपके और मिरर के बीच की दूरी रखी जाती है 3 मीटर और चार्ट आपके पीछे होता है, तो 3 ऐसे 3 ऐसे, तो टोटल 6 मीटर हो गया ना। मतलब कुल मिला के आपसे चार्ट 6 मीटर की दूरी पर होना चाहिए, ठीक है। अब होता कैसे है, देखो आप लोगों का कुछ इस टाइप का चार्ट होता है। अगर आप लोगों ने सबसे पहले आपको पहले लाइन पढ़ने को बोला जाता है, फिर दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी, फिर पांचवी, फिर छठी, फिर सातवीं। अब देखिए ये जो पढ़ने को बोला जाता है ना, ऐसा नहीं कि दोनों आंखों से आपको बोला जाता है कि चलो चेक करो ऐसे, नहीं। आप लोगों की पहले दोस्तों एक आंख बंद कर दी जाएगी, एक आंख से आप लोगों को पढ़ने को बोलेगा ये सारी लाइन, फिर आप लोगों की दूसरी आंख बंद कर दी जाएगी, फिर इस वाली आंख से आप लोगों को बोला जाएगा। अगर आप लोगों ने पहली लाइन अच्छे से पढ़ ली, इसका मतलब आपकी जो आई है वो 6/60 है, क्लियर। अगर आप लोगों ने दूसरी पढ़ ली, इसका मतलब 6/36 है। अगर आप लोगों ने तीसरी भी अच्छे से पढ़ ली, इसका मतलब 6/24 है। अगर चौथी भी अच्छे से पढ़ ली तो 6/18 है। पांचवी भी अच्छे से पढ़ ली तो 6/12 है। ये वाली भी अच्छे से पढ़ ली तो 6/9 है।
और दोस्तों अगर आखिरी वाली लाइन भी बहुत अच्छे से पढ़ ली तो 6/6 है। समझ में आ गए? तो एएलपी में अगर हम लोग बात करें तो आपका 6/6 होना चाहिए विदाउट ग्लास, यानी चश्मे की मदद के बिना आप लोगों को ये वाली लाइन पढ़ने में आनी चाहिए आसानी से। समझ में आ गए? अब दोस्तों अलग-अलग पोस्ट के लिए किसी के लिए 6/12 तक चल जाएगा, 6/9 चल जाएगा, इवन दोस्तों 6/12 चल जाएगा चश्मे की मदद से, कि अगर आप लोग चश्मा भी पहन रहे हो ना तो 6/12 तक आप लोगों का होना, मतलब यहां तक आप लोग देख पाओ आसानी से। तो चीज समझ में आ गया, 6/6 क्या होता है, 6/9 क्या होता है, 6/12 क्या होता है। ठीक है सर, समझ में आ गया। दोस्तों ये तो था डिस्टेंट vision, आपकी दूर की दृष्टि को चेक करने के लिए कि दूर पे रखी चीजों को आप लोग आसानी से देख पा रहे हो नहीं देख पा रहे हो। एक होता है दोस्तों आपका नियर vision टेस्ट, आपको पास में एक बुकलेट दे दी जाएगी या कुछ भी आप लोगों को चार्ट दे दिया जाएगा। दोस्तों डिस्टेंट vision में जो चार्ट है और आप हो उसके बीच की जो डिस्टेंस होनी चाहिए थी वो 6 मीटर होनी चाहिए थी, जबकि दोस्तों जब आप लोगों का नियर vision चेक किया जाता है कि पास की चीजों को आप लोग देख पा रहे हो नहीं देख पा रहे हो, तो जो बुकलेट आपको दी जाती है और आपके बीच में जो डिस्टेंस होनी चाहिए वो कितनी होती है, 25 सेंटीमीटर होती है। फिर आप लोगों से चेक किया जाता है, तो पहले आप लोगों को ये पढ़वाया जाता है दिख रहा है क्या, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ये, इसको बोलते हैं एन थर्टी सिक्स, इसको बोलते हैं एन ट्वेंटी फोर, इसको एन एटीन, इसको N twelve, N ten, N eight, N six, ठीक है। तो जो एएलपी की तैयारी कर रहे हैं उनको यहां तक बिल्कुल क्लियर नजर आना चाहिए। ठीक है सर, ये समझ में आ गया मुझे। सिक्स बाय सिक्स आई क्या होती है, six by nine, six by twelve, सब कुछ समझ में आ गया। अब बात करते हैं नेक्स्ट और क्या चीज वहां पर बोली गई थी। देखो एक तो आप लोगों को बोला गया था डिस्टेंट vision इतना होना चाहिए, सिक्स बाय सिक्स होना चाहिए, सिक्स बाय नाइन होना चाहिए, सिक्स बाय ट्वेल्व। नियर vision भी मैंने आप लोगों को बता दिया। अब एक चीज आप लोग ध्यान रखोगे, जैसे मान लो ये कोई बी वन मेडिकल स्टैंडर्ड है, इसमें बोला जा रहा है विद और विदाउट ग्लास। आप चश्मे की मदद से भी आप लोग देख सकते हो, चश्मे की बिना मदद से भी आप लोग देख सकते हो। लेकिन जो पावर ऑफ लेंस है ना, मान लीजिए किसी के चश्मा लगा हुआ है, वो आसानी से वो पढ़ पा रहा है नीचे तक, नीचे लाइन तक, लेकिन दोस्तों उसके चश्मे की पावर फोर डी से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। अब ये सर फोर डी क्या होता है ये भी आप लोग समझाओ। ठीक है सर अभी समझाता हूं, टेंशन ना लो। और सर ये क्या होता है कि फॉगिंग टेस्ट होना चाहिए, है ना, ठीक है। अब सर ये अलग-अलग क्या है, नाइट vision, सब कुछ मैं आप लोगों को समझाता हूं। देखो तो आई होप आपको six by six, six by nine, six by twelve आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों आई फॉगिंग टेस्ट। देखो आई फॉगिंग टेस्ट क्या होता है, जैसे मान लेते हैं किसी व्यक्ति ने चश्मा लगा रखा है, मैंने चश्मा लगा रखा है, तो मैंने चश्मा लगा रखा है, मान लेते हैं मुझे दूर की चीजें नहीं दिखती थी तो मैंने चश्मा लगवा लिया।
डॉक्टर से, अब मैं आसानी से देख पा रहा हूं। दोस्तों एक्चुअली एक टेस्ट होता है आई फॉगिंग टेस्ट। तो जितने पावर का आपका चश्मा लगा हुआ है उससे ज्यादा पावर का चश्मा जब आप लोगों को लगाया जाता है तो आप लोगों को ब्लर नजर आएगा, ठीक है। ये क्यों नजर, क्यों लगाया जाता है आप लोग समझिए। जैसे मान लेते हैं मैंने डॉक्टर से चश्मा लगवा लिया, मुझे क्लियर दिख रहा है, लेकिन हो सकता है दोस्तों इससे मेरी आंख पे बहुत ज्यादा फर्क पड़ रहा हो, मेरी आंख जो है वो ज्यादा एकोमोडेट कर रही हो, ज्यादा अपने आप पे एफर्ट लगा रही हो उस चीज को सही देखने में, है ना। तो इसका भी चेक किया जाता है कि भैया जो चश्मा वगैरह आप लोगों ने लगा रखा है वो सही लगा रखा है या नहीं लगा रखा। दोस्तों एक होता है colour vision test. Colour vision test में आप लोगों को दोस्तों इन कुछ कलर्स के बीच में नंबर नजर आते हैं, तो आप लोग क्या कलर्स को डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे, ये आप लोगों का कलर vision टेस्ट हो जाएगा, ठीक है। और एक हो जाएगा आप लोगों का नाइट vision टेस्ट, यानी लो लाइट में आप लोग चीजों को देख पा रहे हो या नहीं देख पा रहे हो। बेसिकली दोस्तों जिसकी सिक्स बाय सिक्स आई है उस वो सारे टेस्ट लगभग पास कर ही लेता है। तो सिक्स बाय सिक्स का मतलब आप डिस्टेंस पे रखी चीजों को आसानी से आप लोग देख पा रहे हो, ठीक है, ठीक है। अब बात आती है कि सर उसका लेंस का मतलब क्या था कि फोर डी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। आइए देखते हैं। देखिए दोस्तों जिन भी लोगों को चश्मा लगा होता है उनको बेसिकली दो प्रकार की समस्या होती है जनरली, ठीक है। एक तो होता है आप लोगों का मायोपिया, जिसे आप लोग नियर साइटनेस भी बोलते हैं, हिंदी में निकट दृष्टि दोष भी बोलते हैं। एक होता है हाइपरमेट्रोपिया, जिसे आप लोग दूर दृष्टि दोष भी बोलते हैं। दोस्तों मजे की बात यह है, निकट दृष्टि दोष में निकट की चीजें तो साफ दिखाई देती है, पास की चीजें तो साफ दिखाई देती है, दूर की नहीं दिखाई देती। जबकि दूर दृष्टि दोष में दूर की साफ दिखाई देती है, निकट की साफ नहीं दिखाई देती। तो सर ये नाम ऐसा क्यों है, अभी मैं आपको समझाता हूं। तो दोस्तों जो मायोपिया होगा, देखो जिस व्यक्ति का नॉर्मल vision है कोई दिक्कत नहीं है, तो उसको दूर की चीजें पहाड़ भी साफ नजर आ रहे हैं, पास की चीजें घोड़ा भी साफ नजर आ रहा है। जिसको मायोपिया है, निकट दृष्टि दोष है, उसको निकट की चीजें तो साफ नजर आ रही है, घोड़ा तो साफ नजर आता है, लेकिन ये ऊपर के ये देख रहे हो ना आप लोग पहाड़ वगैरह ये नजर नहीं आ रहे। दोस्तों जिसको हाइपरमेट्रोपिया होता है, दूर दृष्टि दोष होता है, उसको दूर की चीजें तो साफ नजर आ रही है, यानी ये पहाड़ वगैरह तो साफ नजर आ रहे हैं, पास की वस्तु साफ नजर नहीं आ रही। तो एक्चुअली में होता क्या है मायोपिया में, ये मैंने आपको बता दिया, निकट की वस्तु तो साफ, दूर की वस्तु क्या नजर आती है, ब्लर। अब देखिए एक्चुअल में होता क्या है हमारी आई में, जैसे आप लोग सामने से देखोगे मेरी आई ऐसी नजर आएगी, लेकिन जब मैं ऐसे हूं, जब आई को आप लोग साइड से देखोगे ना तो कुछ ऐसी नजर आएगी। दोस्तों इस आई के अंदर क्या लगा होता है, एक लेंस लगा होता है, ठीक है, हमारी आई में नेचुरली पाया जाता है। तो किसी भी ऑब्जेक्ट से, कोई भी ऑब्जेक्ट यानी कोई भी वस्तु जब आप लोग देखते हो तो इससे प्रकाश की किरण आती है लेंस के अंदर। ये जो लेंस होता है वो कॉन्वेक्स लेंस होता है, ये इसको क्या कर देता है, कन्वर्ज कर देता है, है ना, कन्वर्ज कर देता है। और कहां पर मिलाता है दोस्तों, रेटिना पर मिलाता है। तो जहां पर इमेज बन, इमेज बनती है वो पॉइंट कौन सा है, रेटिना, रेटिना। तो अगर रेटिना पर इमेज बन रही है तो आपकी आई जो है वो बिल्कुल सही है। लेकिन दोस्तों जिन व्यक्तियों को मायोपिया होता है उनमें होता क्या है, ये जो लेंस होता है ना, ये पहले ही लाइट रे को कन्वर्ज कर देता है, यानी जो इमेज रेटिना पर बननी चाहिए थी वो रेटिना पर पहले बन रही है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? तो देखो ये क्या कर रहा है, ज्यादा कन्वर्ज कर रहा है ना, तो आप लोगों को एक ऐसा चश्मा पहनना पड़ेगा जो कि जिसमें कौन सा लेंस हो, कॉनकेव लेंस हो। कॉनकेव लेंस क्या करता है, लाइट रे को डाइवर्ज करता है। तो जब लाइट रे इसमें से होके गुजरेगी थोड़ा सा डाइवर्ज कर देगा ये, ठीक है भैया अब तू कन्वर्ज कर, ये यहां पर आपका रेटिना पर कन्वर्ज हो जाएगा। ठीक है, तो आप लोगों को कौन सा लेंस लगाना पड़ेगा, कॉनकेव लेंस लगाना पड़ेगा। कॉनकेव लेंस बेसिकली क्या कर रहा है, लाइट रे को डाइवर्ज कर रहा है। अब दोस्तों डाइवर्जिंग पावर जो होती है उसको नापा जाता है डायोप्टर में। तो दोस्तों वन डायोप्टर भी हो सकता है, 1.2 डायोप्टर भी हो सकता है, 1.3 डायोप्टर भी हो सकता है। लेकिन अगर आप लोग फोर डायोप्टर से ज्यादा का चश्मा पहन रहे हो, उसका मतलब भैया आपकी आई में बहुत ज्यादा दिक्कत है, उसको सही करने के लिए बहुत ज्यादा पावर का आप लोग क्या पहन रहे हो, चश्मा पहन रहे हो। ठीक है, और जो कॉनकेव लेंस होता है उसकी पावर हमेशा माइनस में होती है। जैसे आपने सुना होगा कि मैंने माइनस पॉइंट टू फाइव डायोप्टर का चश्मा पहन रखा है या माइनस वन का पहन रखा है। ठीक है, सिमिलरली हम लोग बात करते हैं दोस्तों हाइपरमेट्रोपिया, दूर दृष्टि दोष, जिसमें दूर की चीजें तो साफ नजर आ रही है, पास की चीजें नजर ही नहीं आ रही है। तो सर इसमें एक्चुअली में क्या होता है, जो इमेज रेटिना पर बननी चाहिए थी वो रेटिना पर पीछे बनती है। इसका मतलब ये जो कॉन्वेक्स लेंस है वो लाइट रे को कन्वर्ज नहीं कर पा रहा, तो आप लोग एक और कॉन्वेक्स लेंस लगा देंगे तो कुछ ये कन्वर्ज कर देगा, कुछ ये कन्वर्ज कर देगा, जिससे इमेज जो होगी वो आप लोगों की रेटिना पर बन जाएगी। तो दोस्तों ये जो लेंस आपने लगाया उसकी कन्वर्जिंग पावर कितनी है, वन डायोप्टर चल जाएगा, 1.5 चल जाएगा, दोस्तों फोर डायोप्टर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, ये इसका मतलब है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो आपकी जो आई है वो सिक्स बाई सिक्स है या सिक्स बाई नाइन है, सिक्स बाई ट्वेल्व है, आपको दोस्तों घर पे भी चेक कर सकते हो। सर कैसे चेक कर सकता हूं, अमेज़न पे जाइए, वहां पर आप लोग ऑर्डर करिए स्नेलन चार्ट, वो आप मतलब मुश्किल से सौ रुपए के आसपास वो आएगा और आपके घर में एक से दो दिन में पहुंच जाएगा। तो उसको क्या करिए, आप लोग अपने से छह मीटर की दूरी पर रखिए, एक बार आप लोग आंख बंद करिए, एक दूसरी से देखिए, फिर आप लोग दूसरी आंख बंद करिए, ब-, ब-, पहली वाली से आप लोग देखिए। तो अगर आप लोग पूरा नीचे तक देख पा रहे हो, इसका मतलब आपकी जो आई है वो सिक्स बाई सिक्स है। दोस्तों I hope आपको ये पूरी जानकारी समझ में आ गई होगी। आप लोग railway की कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हो उसमें Science आप लोग को होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Science का बैच आप लोग का ऑलरेडी चल रहा है। फीचर आपको बताता हूं, Science के बैच के साथ में आपको दो सौ निन्यानवे रुपए की टेस्ट सीरीज भी फ्री मिल रही है, जहां पर हर एक चैप्टर का कंप्लीट टेस्ट है। पूरा चैप्टर पढ़ो, जाके टेस्ट लगाओ, चैप्टर पढ़ो, जाके टेस्ट लगाओ। कंटेंट बाइलिंगुअल है, हर क्लास की पीडीएफ मिलेगी आपको, एक साल की वैलिडिटी भी है। सर कंटेंट बताइए किस लेवल का होता है, देखो ये आप लोग देख सकते हो, ऐसा कंटेंट है, क्लास में सब कुछ याद हो जाएगा। सर ज्वाइन कैसे करूं, प्ले स्टोर पे जाइए, Science Magnet App इंस्टॉल करिए, इसके कोर्स वाले सेक्शन में जब जाओगे यहां पर मिल जाएगा general science for all government exam, इसको जाके आप लोग बाय नाउ कर लीजिए।
ठीक है। और एएलपी और टेक्नीशियन वाले बच्चों के लिए जो सीबीटी 2 में बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग आती है उसका भी कोर्स अवेलेबल है, वहां पर जाके आप लोग ले सकते हो। अधिक जानकारी के लिए आप लोग इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। तो बहुत से स्टूडेंट मुझे कमेंट कर रहे थे सर ये 6/6 क्या है, 6/9 क्या है, 6/12, इस पे एक वीडियो बनाइए। तो इस पे लिए फाइनली मैं एक वीडियो आप लोगों का लेकर आ गया हूं। आई होप आपको समझ में आया होगा। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने कमेंट जरूर बताइए अगर आप लोगों को किसी चीज में डाउट है कि सर मैं उसका भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा, है ना। बहुत से बच्चे बोल रहे थे सर आई पे मुझे समझ नहीं आ रहा 6/9 क्या है, 6/6 क्या है, तो उसका मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो बना दिया है। अगर आपको और भी किसी चीज में डाउट आए तो आप लोग बिल्कुल बेझिझक कमेंट कर सकते हैं, उसका भी मैं आप लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा। Thank you so much, bye bye, take care.